हलो फ्रेंड आज के इस वीडियो में आपको यह बताने जारों कि कैसे आप अपने वीव वाई 56 एंडूइड मॉयल फोन में आप जो नोटिफिकिशन अन लॉक स्क्रीन इस सेटिंग को आपना डिसेवल कैसे कर सकते हैं ठीक है और यह नोटिफिकिशन अन लॉक स्क्रीन सेट सेलेक्ट करना है अब नोटिफिकिशन के इस पेज में आपको नीचे आना है यहाँ पर आपको यह option मिलेगा इस option के ठीक सामने आले circle पे आपको tick mark लगाना है ठीक है tick mark select कर ले ना इस तरीके से मैं आपको दिखा देता हूँ यह देखे इस तरीके से ठीक है don't show any notification के सामने आले circle पे तो इससे आपकी जो नहीं यह setting आपकी notification on lock screen setting आपकी disable हो जाएगी ठीक है अब इस setting disable होने के बाद काम कैसे करेंगी हम आपको बता देता हूँ देखे आपके mobile phone पे कोई भी notification आएगा जितने भी notification आएगे न वह notification आपके mobile phone की इस lock screen पे आपको दिखाई नहीं देंगे यह lock screen का page है यहाँ पर आपको कोई भी notification दिखाई नहीं देगा जो भी notification आपके mobile phone पे आएगा तो ठीक है वह notification जिस app का होगा उस app के अंदर चला जाएगा लेकिन lock screen पे notification दिखाई नहीं देगा तो इस setting जो है disable करने के बाद इस setting को जिस तरीके से काम करेगी आपके phone में ठीक है अब मैं आपको इस setting को ढूंडने का एक shortcut तरीका भी बता देता हूँ आपके mobile phone में इसके लिए आपको करना क्या होगा अपने mobile phone में आपको setting page फिर से open करना है setting page में आपको सबसे ओपर यह search icon पे select करना है और यहाँ पर आपको search बार में type करना है notification सिर्फ notification type करना है तो आपको notification से related आपको काफी सारे option show हो जाते है इन में से आपको यह वाला option मिल जाएगा notification on lock your screen इसे आपको select करना है ठीक है इससे होता है कि आपका mobile phone आपको directly setting page में लेकर आ जाएगा और इस setting को highlight करेगा तो यह मैंने आपको एक shortcut तरीका भी बता दिया इस setting को ढूंडनेगा आपके mobile phone में